एक फरवरी, जीवन और मृत्यु का मामला। भजन संहिता तिहत्तर का लेखक आसाप ने समय की समीक्षा अनंतता के प्रकाश में और धरती की समीक्षा स्वर्ग के प्रकाश में की। उसने दुष्टों की ओर देखा और कहा, उनकी आँखें चर्बी से झलकती है। पद सात। लेकिन बाद में वह अपने निष्कर्ष को पलट देता है और इस बात को मान लेता है कि अगर उसके पास परमेश्वर है तो उसके पास सब कुछ है। जीवन की अंतिम परीक्षा मृत्यु है। हम निश्चय ही मरेंगे, लेकिन परमेश्वर सदा के लिए हमारा भाग ठहरेगा। हमारा आज का वचन फिलिप्पियों पहला अध्याय इक्कीस पद का पुराने नियम का संस्करण है, क्योंकि मेरे लिए जीवित रहना मसीह है और मर जाना लाभ है। इससे हमें मिशनरी जिम एलियट द्वारा कहा गया कथन याद आ जाता है, अगर कोई व्यक्ति उस वस्तु को पाने के लिए जिसे वह किसी कीमत पर नहीं खो सकता, अपना वह सब कुछ दे देता है जिसे वह बचा नहीं सकता, तो वह व्यक्ति मूर्ख नहीं है। सही कीमत पाना जीवन और मृत्यु का मामला है। भजन तिहत्तर हमें कुछ कीमती सबक सिखाता है। प्रारंभ में वह हमें विश्वास के द्वारा चलने के लिए प्रोत्साहित करता है, दृष्टि के द्वारा नहीं। हमारी परिस्थितियां जैसी भी नजर आए, लेकिन परमेश्वर का वचन सत्य है। यह हमें दूरदर्शी होने के लिए तथा अस्थायी चीजों के लिए अनंत चीजों को न त्यागने के लिए प्रोत्साहित करता है। सबसे बढ़कर आसाप हमें याद दिलाता है कि हमें परमेश्वर के साथ आराधना करने तथा आत्मिक समीक्षा में समय बिताने की जरूरत है। हमें अनंतता की अहमियत को ध्यान में रखते हुए जीवन व्यतीत करने की जरूरत है और यह केवल परमेश्वर के साथ संगति रखने से ही संभव है। जब हमारा रिश्ता परमेश्वर के साथ बढ़ता है, तब परमेश्वर की प्रतिज्ञाएं हमारे जीवन की वास्तविकता बन जाती है। आज का वचन मेरे हृदय और मन दोनों तो हार गए हैं, परंतु परमेश्वर सर्वदा के लिए मेरा भाग और मेरे हृदय की चट्टान बना है। भजन संहिता तिहत्तर अध्याय छब्बीस पद। इन पदों को भी पढ़ें। भजन संहिता सैतीस अध्याय तिहत्तर अध्याय चौबीस से अट्ठाईस पद। नीति वचन चौबीस अध्याय एक से दो पद। मती सोलह अध्याय छब्बीस पद और इक्कीस अध्याय इकतालीस पद। व्यवहारिक कार्य। जब बुरे लोगों के साथ भलाई होती है, जैसे कि उनका काम बनता या उन्हें कीर्ति मिलती है, तो क्या आपको डाह होती है? या आप उन्हें आशीष देने और आपको उन आशीषों से वंचित रखने के लिए परमेश्वर की आलोचना करते हैं? यदि यह सत्य है, तब परमेश्वर से आपको क्षमा करने और आसाप की तरह एक नया नजरिया प्रदान करने के लिए प्रार्थना करें। उसका विश्वास बढ़ा, इसलिए उसने अपने भजन को परमेश्वर के महान कार्यों के वर्णन करते हुए समाप्त किया। अपना भजन लिखें जिसमें आप अपने मन में पैदा होने वाली जलन और आलोचना का वर्णन कर सकते हैं और फिर परमेश्वर की स्तुति करें जो सारे कार्य ठीक करता है। परमेश्वर आप सभी को आशीष दे। जय मसीह की।